हेलो प्यारे बच्चों, physics at a glance series के अंदर अब तक हमने यहाँ पर कुछ ऐसे कंसेप्ट सीखे, कुछ ऐसी ट्रिक्स सीखी जिससे हम अपनी कैलकुलेशन को फास्ट कर सकते हैं और एग्ज़ाम में जो है अपना अच्छा परफॉर्म कर सकते हैं। तो उसी सीरीज़ में नेक्स्ट आज हम सीखेंगे रेजिस्टेंस पर बेस्ड क्वेश्चन। क्या होता है, मैक्सिमम स्टूडेंट्स को करंट इलेक्ट्रिसिटी में जो है वो डाउट बना रहता है कि रेजिस्टेंस है उसे कैसे सॉल्व करना है, सीरीज़ में कैसे, पैरेलल में कैसे सॉल्व करना है, अगर पैरेलल में एक से ज़्यादा रेजिस्टेंस आ गए तो उसे कैसे सॉल्व करना है। तो उसी को देखेंगे। आज की ये ट्रिक नहीं है, मतलब एक कॉन्सेप्ट सा ही है जिसमें आपके डाउट जो है वो क्लियर होंगे। ठीक है, तो देखिए आज हम रेजिस्टेंस पर बेस्ड करने वाले हैं। रेजिस्टेंस, ठीक है, आज का जो टॉपिक है हमारा वो है रेजिस्टेंस पर बेस्ड। तो सबसे पहले क्या होता है कि हम सीरीज़ में सीरीज़ में normally R one plus R two को ऐड कर देते हैं जितने भी आपके रेजिस्टेंस सीरीज़ में लगे हुए हैं। जैसे कि अगर पहली बात करें सीरीज़ की, तो यहाँ पर क्या होगा, एक आर वन रेजिस्टेंस है, एक are to resistance है, ये दोनों जो हैं वो सीरीज़ में लगे हैं, आर वन और ये हो गया are to, दोनों रेजिस्टेंस है सीरीज़ में लगे हुए हैं। तो हमका आर इक्विवेलेंट क्या होगा, तो इनका आर इक्विवेलेंट हम निकालेंगे। आर इक्विवेलेंट इक्वल्स टू हो जाएगा R one plus R two. उसी तरह से अगर मैंने दो की जगह तीन रेजिस्टेंस ले लिए, देखो अभी तो, तो ये दो थे, ठीक है, वन, दूसरा, तीसरा, फिर चौथा, कितने भी ले लो आप सीरीज में, सिर्फ आपको क्या करना है, R one, R two, R three, R four. Normally जब हम इसका इक्विवेलेंट निकालेंगे तो क्या आएगा, R equivalent equals to R one plus R two plus R three plus R four. जितने भी अगर सीरीज़ में लगे हुए हैं उन सब का आपको नॉर्मल सम कर देना है, एल्जेब्रिक सम कर देना है। ये तो सीरीज़ की बात रही यहाँ पर सीरीज़ की, लेकिन बच्चे को प्रॉब्लम कहाँ पर आती है, प्रॉब्लम आती है पैरेलल में। अगर पैरेलल में लगा दिए जाएं तो कैसे होगा, तो देखो सेकंड हम किसकी बात कर लेते हैं, सेकंड पैरेलल कॉम्बिनेशन।
पैरेलल कॉम्बिनेशन में क्या होगा। तो देखो पैरेलल कॉम्बिनेशन में हमारे पास गिवन है, एक एग्जांपल देख लेते हैं। बोल रहा है हमारे पास इस तरह से एक रेजिस्टेंस है और एक दूसरा रेजिस्टेंस are to है, दोनों पैरेलल में लगे हैं। ये आर वन है, ये are to है, दोनों को हमने पैरेलल में जो है कनेक्ट कर दिया है। अब इसका आपको फाइंड करना है, find R equivalent, R equivalent निकालना है। तो आप क्या करेंगे, बहुत सारे बच्चे ये दो रिजल्ट को तो याद ही कर लेते हैं। आर इक्विवेलेंट इक्वल्स टू हो जाएगा one upon R one, one upon R one plus one upon R two. क्या करेंगे आप जनरली ऐसे इक्वेशन बनाएंगे फिर उसे सॉल्व करेंगे, ठीक है। लेकिन आपको फास्ट बनना है, फास्ट कैसे बनेंगे तो यहाँ पर सीखो, फास्ट बनने का तरीका सीखना है बच्चों आपको। तो आर इक्विवेलेंट कैसे लिखेंगे, इसका एल सी एम लेंगे, फिर आप आर वन are to, फिर यहाँ से एल सी एम लिया, यहाँ are to बचा प्लस यहाँ आर वन बचा, ठीक है। आप क्या लिखेंगे, ऐसे ही लिखेंगे, और ऊपर तो वन था ही, ऊपर जो था वो वन हमारा चल ही रहा है वन। फिर आर इक्विवेलेंट इक्वल्स टू आप क्या करेंगे, इसे ऊपर भेजेंगे तो ये R one R two upon R one plus R two, ये बनेगा फाइनल आपका, ठीक है। आप फाइनल इस पर आएंगे और इससे आप क्वेश्चन जो है वो सॉल्व करेंगे। अब दो के लिए तो आप आसानी से निकाल लेंगे बच्चों, लेकिन आप फंसेंगे जब दो से ज़्यादा होंगे उसमें, ठीक है। तो उसमें कैसे करना है उसको सीखो। तो हम यहाँ पर डायरेक्ट ऐसे याद रखेंगे, ऊपर क्या है, दोनों का प्रोडक्ट हो रहा है, तो product upon sum, product upon sum की फॉर्म में याद रखेंगे, P upon S, P upon S की फॉर्मेट में हम याद रखेंगे। तो देखो बच्चों हमें कैसे सॉल्व करना है, हमें सॉल्व करना है प्रोडक्ट अपॉन समेशन की फॉर्मेट में। आपको जल्दी से याद रखना है, आपको ये याद रखना है कि हमें लिखना है प्रोडक्ट अपॉन सम। तो देखो यहाँ पर एक एग्जाम्पल ले लेते हैं और कंपेयर करके देखते हैं दोनों में कितना समय लगेगा, ठीक है। यहाँ पर एक एग्जाम्पल है कि मेरे पास एक रेजिस्टेंस है टू ओम का और दूसरा रेजिस्टेंस जो है वो वो भी टू ओम का ही है। ठीक है, टू ओम और टू ओम का रेजिस्टेंस है जो हमने पैरेलल में लगाया है। अब इसका मुझे इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस निकालना है, आर इक्विवेलेंट। देखो हमारा आर इक्विवेलेंट जो है वो क्या हो जाएगा, आर इक्विवेलेंट इक्वल्स टू, सबसे पहले क्या करेंगे one upon two plus one upon two, यहाँ पर तो हमने सिंपल सा ले लिया ये डिजिट, ठीक है, तो इसको हम one upon two plus one upon two करेंगे, फिर हम यहाँ पर एल सी एम लेंगे। चलो यहाँ पर थ्री कर लो, यहाँ पर सपोज मैंने यहाँ कर लिया है थ्री, तो यहाँ पर one upon two plus one upon three, पहले इसका एल सी एम लेंगे, थ्री एंड टू का सिक्स हो जाएगा, थ्री प्लस यहाँ पर कितना हो जाएगा टू, तो ये कितना आया फाइव बाई सिक्स। तो ये क्या था, वन अपॉन are equivalent था। ठीक है, अब आर इक्विवेलेंट क्या निकालेंगे, इसको रिवर्स करेंगे, और कभी कभी क्या होता है जल्दी में हम इसे भूल भी जाते हैं रिवर्स करना, हम जैसे कि अभी मैंने लिख दिया था आर इक्विवेलेंट बराबर वन अपॉन are. ठीक है, तो क्या होता है जल्दी जल्दी में हम इसे गलत भी कर देते हैं, जैसे कि मुझसे यहाँ पर भी हो गया है। ठीक है, आर इक्विवेलेंट, तो ये आ गया हमारा आर इक्विवेलेंट। अब इसी को हम अपनी जो है सिंपल फॉर्मूले से निकाल रहे हैं जो हमने रिजल्ट निकाल लिया है। ठीक है, तो इसको हम फिर से निकाल रहे हैं, आर इक्विवेलेंट इक्वल्स टू क्या लिखेंगे, प्रोडक्ट करेंगे दोनों का, प्रोडक्ट क्या होगा टू इंटू थ्री, समेशन क्या हो जाएगा टू प्लस थ्री, तो तीन दूनी छः और ये हो गया फाइव। आंसर इससे भी सिक्स बाई फाइव आ रहा है, इससे भी सिक्स बाई फाइव आ रहा है, मतलब दोनों से ही आंसर सही आ रहा है। तो हम समय बचाने के लिए ये करेंगे ना, सिंपल स्टेप में इससे हो जाएगा। नेक्स्ट अगर ठीक है, तो यहाँ पर हमारा जो है R equivalent six by five आ जाएगा। नेक्स्ट अगर एक और एग्जांपल लें जिसमें मैंने आपसे बोल दिया कि एक रेजिस्टेंस है, दूसरा रेजिस्टेंस और यहाँ पर एक कोई तीसरा रेजिस्टेंस है, इन तीनों को क्या लगाया गया है, इन तीनों को जोड़ा गया है पैरेलल में। इसका आर वन है, ये are to है और ये है आर थ्री, इसका इक्विवेलेंट बताना है। ठीक है, तो आपको कैसे करना है, आपको सिर्फ अपना तरीका लेना है। आर इक्विवेलेंट के लिए क्या हुआ, पहले प्रोडक्ट, जितने भी रेजिस्टेंस हैं उनका प्रोडक्ट अपॉन उनका summation, sum, product upon sum का फॉर्मूला जो है अप्लाई करना है आपको।
ठीक, तो आर इक्विवेलेंट क्या होगा, product R one R two R three, ठीक है, R one R two R three. अब सम कैसे करना है, ये बात यहाँ पर इम्पोर्टेंट है कि आपको इसका सम कैसे करना है। तो देखो पहला आर वन था तो आर वन को ही छोड़कर R two into R three करो, प्लस दूसरा are to है तो यहाँ पर हमें क्या करना है, are to को छोड़ देना है, R one and R three का इंटू करेंगे, प्लस यहाँ पर आर थ्री है तो आर थ्री को छोड़ देंगे और यहाँ पर R two and R one इन दोनों का जो है इंटू करके लिखेंगे। ऐसे ही हमें अगर फोर दे दिए जाएं तो फोर में हमें क्या करना है, देखो अगर मुझे बोल दिया जाए कि यहाँ पर तीन रेजिस्टेंस ना होकर चार रेजिस्टेंस है, नेक्स्ट एक रेजिस्टेंस, दूसरा, तीसरा रेजिस्टेंस और ये चौथा रेजिस्टेंस, इन सब के नेम are one है, ये are to है, ये आर थ्री और ये आर फोर है। इन सब का इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस निकालना है, आर इक्विवेलेंट। तो हमें इसे कैसे सॉल्व करना है, आर इक्विवेलेंट के लिए क्या होगा, सबका प्रोडक्ट करना है तो R one, R two, R three and R four हो जाएगा, डिवाइडेड बाई हमें प्रोडक्ट करना है। इसका प्रोडक्ट कैसे करेंगे, तो प्रोडक्ट में यहाँ पर आपको देखना है प्रोडक्ट हमें किस तरह से करना है। तो प्रोडक्ट के लिए क्या करेंगे कि फर्स्ट are one है तो इसको हम छोड़ेंगे, नेक्स्ट जो बचे हैं उनको हम इनटू में ही लिखेंगे, R two, R three, R four, फिर प्लस लगाएंगे। अब are to है तो are to के लिए are to को ही छोड़ देंगे, बाकी सबको लिख लेंगे R one, R three and R four. Next यहाँ पर आर थ्री है तो आर थ्री को ही छोड़ेंगे, बाकी सबको लिखेंगे R one, R two and R four, plus यहाँ पर हम आर फोर के लिए लिखेंगे। तो अब क्या करेंगे, यहाँ पर आर फोर के लिए हमें लिखना है तो हम आर फोर को छोड़कर R one, R two and R three का मल्टीप्लाई करेंगे और इसे लिख देंगे। तो यहाँ पर एक एग्जांपल से देख लेते हैं, इसे समझ लेते हैं। मेरे पास कोई रेजिस्टेंस है चार ओम का, दूसरा रेजिस्टेंस दो ओम का है और तीसरा कोई रेजिस्टेंस है वो है आठ ओम का, ठीक है। अब मुझे इसका इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस निकालना है, आर इक्विवेलेंट इसका क्या होगा, ठीक है। ये तीनों किस में है, पैरेलल में है। ये कॉम्बिनेशन कैसा है, पैरेलल, ठीक है, पैरेलल कॉम्बिनेशन में है। पैरेलल कॉम्बिनेशन में आर इक्विवेलेंट कैसे निकालेंगे, फास्ट सॉल्व करना है सिर्फ एक स्टेप में, तो क्या करें, तीनों का multiply four into two into eight divided by, हमें सम कैसा करना है, अगर पहले को लिखना है तो दोनों का इंटू सिक्सटीन प्लस इसको ही छोड़ो, टू वाले को छोड़ो, दोनों का चौक बत्तीस थर्टी टू हो जाएगा, प्लस फिर आठ के लिए लिखना है, अगर एट के लिए आपको लिखना है तो दोनों का मल्टीप्लाई चार दूनी आठ, ठीक है। आर इक्विवेलेंट जो है हमारा कितना हो जाएगा, चार दूनी आठ, आठ टू टू चौदह, सिक्सटी फोर हो जाएगा, डिवाइडेड बाई यहाँ पर ये कितना हो जाएगा आपका एट टू टेन हो जाएगा, सिक्सटीन पाँच फिफ्टी सिक्स, तो हमारा आर इक्विवेलेंट आ जाएगा sixty four upon fifty six. तो ये हमारा जो है वो मिनिमम एक स्टेप में, बस आपको मन में ही मल्टीप्लाई कर लेंगे ना तो एकदम से सवाल हो जाएगा। वैसे आप क्या करते, वन अपॉन are one लिखते, वैसे आप क्या करते, नॉर्मल स्टूडेंट क्या करेगा, यहाँ देखो नॉर्मल जो स्टूडेंट होगा, एवरेज स्टूडेंट बोलो, नॉर्मल स्टूडेंट बोलो, वो क्या करेगा, सबसे पहले वो क्या करेगा, वन अपॉन are equivalent लिखेगा, फिर one upon R one plus one upon R two plus one upon R three ऐसे लिखेगा। फिर इसका क्या करेगा, एल सी एम लेगा, R one R two R three, ठीक है, वन ऊपर चल रहा है, फिर लिखेगा R two R three plus यहाँ पर लिखेगा R one R three plus R one R two लिखेगा, इस तरह से करेगा, फिर इसे ऊपर भेजेगा। तो इतना समय जो है हमारे पास नहीं रहता है competative exam में। इतना समय से बचने के लिए आपको क्या अप्लाई करना है, आपको अप्लाई करना है ये वाले फॉर्मूले, एकदम से ये आपको ये फॉर्मूले याद रखनी है, ठीक है। ये डायरेक्ट फॉर्मूले याद रखो तो सवाल जो है आसानी से हो जाएगा बिना किसी झंझट के। प्रोडक्ट अपॉन समेशन, आपको क्या रखना है, ऊपर का प्रोडक्ट रखना है अपॉन समेशन, अगर एक से ज़्यादा आ जा रहा है तो जिसके लिए कर रहे हैं ऊपर उसको ही छोड़ देंगे, ठीक है। तो इस तरह से यहाँ पर रेजिस्टेंस पर बेस्ड प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो जाएंगी, पैरेलल हो या फिर सीरीज़ कॉम्बिनेशन हो। सीरीज़ में तो बहुत सिंपल ही रहता है, बस पैरेलल की दिक्कत आती है, तो यहाँ पर आपको प्रोडक्ट अपॉन समेशन से जो है सॉल्व कर लेनी है। Thank you बच्चों।